नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का Solution with Abhishek YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में 2021 की राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो नियुक्तियां हुई हैं तो सारे इस वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो में top 30 question with extra fact के साथ कवर करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये है, राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था नाडा के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नाडा के जो अध्यक्ष बने हैं ये बने हैं नवीन अग्रवाल। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए नाडा की जो स्थापना हुई थी, तो नाडा की स्थापना जो हुई थी ये हुई थी 24 नवंबर 2005 को। 24 नवंबर 2005 को इसकी स्थापना हुई। अगर बात की जाए इसका जो फुल फॉर्म होता है नाडा का, ये होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। आप इसको याद रखें, इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में और इसके जो फुल फॉर्म होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। इसके जो अभी हाल ही में बने हैं अध्यक्ष ये हैं नवीन अग्रवाल। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, सीमा सड़क संगठन बीआरओ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो बीआरओ के जो महानिदेशक बने हैं ये बने हैं कौन? तो इसका जो आंसर हो जाएगा राजीव चौधरी। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात करें बीआरओ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो बीआरओ का जो फुल फॉर्म होता है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। और इसके जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अगर इसकी स्थापना बात की जाए, इसकी स्थापना जो हुई थी 1960 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। और इसके जो संस्थापक हैं ये कौन हैं? तो इसके जो संस्थापक हैं भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे इसके संस्थापक, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, इटली के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इटली के नए प्रधानमंत्री जो बने हैं इनका जो आंसर हो जाएगा मारियो ड्रैगी। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए इटली की, तो इटली की जो राजधानी है, इटली की राजधानी जो है ये है रोम। अगर बात करें इटली की मुद्रा क्या है, तो मुद्रा जो है ये यूरो है। अगर बात की जाए प्रधान जो यहाँ के राष्ट्रपति हैं, तो यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं ये हैं सर्जियो, यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं ये हैं सर्जियो मट्टेरेला, आप इनको याद रखें, सर्जियो मट्टेरेला यहाँ के जो हैं ये हैं यहाँ के कौन राष्ट्रपति। अगर बात की जाए प्रधानमंत्री की, तो प्रधानमंत्री हैं मारियो ड्रैगी, आप इनको याद रखें। राजधानी जो है ये है रोम, मुद्रा यूरो। अगर बात की जाए राष्ट्रपति सर्जियो मटरेला और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं मारियो ड्रैगी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, ये है विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महासचिव कौन बनी है? तो विश्व व्यापार संगठन या डब्ल्यू टी ओ, इसको फुल फॉर्म कहते हैं, डब्ल्यू टी ओ कहते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसको इंग्लिश में कहते हैं। तो इसका जो महासचिव बनी है पहली, तो पहली महासचिव बनी है महिला, तो ये हैं नगोजी ओकोंजो इवेला। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा।
अगर बात की जाए डब्ल्यूटीओ की, तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है जिनेवा स्विट्ज़रलैंड, आप इसको याद रखें। इसका जो हेडक्वार्टर है डब्ल्यूटीओ का जिनेवा स्विट्ज़रलैंड और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म होता है, आप इसको याद रखें। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है question number five, US chamber of commerce की पहली जो प्रथम महिला सीईओ कौन बनी है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। सुजैन क्लार्क जो हैं ये बनी हैं यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की पहली महिला सीईओ, तो आप इनको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष जो बने हैं ये बने हैं कौन? तो ये बने हैं विजय सांपला। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए जो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग है इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? National commission for for schedule caste, आप इसको याद रखें, national commission for schedule caste. और इसकी स्थापना कब हुई थी? ये अन-, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना जो हुई थी ये हुई थी उन्नीस फरवरी, 19 फरवरी 2004 को इसकी स्थापना हुई, आप इसको याद रखें। 19 फरवरी 2004 को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। इसके जो अध्यक्ष बने हैं ये बने हैं विजय सांपला। अगर बात की जाए उपाध्यक्ष कौन है, जो उपाध्यक्ष हैं ये हैं अरुण हालदार। अरुण हालदार हैं इसके उपाध्यक्ष, आप इनको याद रखें, अरुण हालदार ये हैं उपाध्यक्ष और अध्यक्ष हैं विजय सांपला। इसकी स्थापना हुई थी 19 फरवरी 2004 को। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इसको इंग्लिश में कहते हैं national commission for scheduled caste, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, table tennis federation of India TTFI के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा दुष्यंता चौटाला। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए table tennis federation of India, इसकी जो स्थापना हुई थी ये 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। अगर बात की जाए इसके जो सचिव हैं, table tennis federation of India के जो सचिव हैं ये कौन हैं? अरुण कुमार बनर्जी। अरुण कुमार बनर्जी हैं इसके सचिव, आप इनको याद रखें, अरुण कुमार बनर्जी। तो ये हैं इसके कौन? ये इसके हैं सचिव, आप इनको याद रखें। अगर बात की जाए मुख्यालय, तो मुख्यालय जो है इसका हेडक्वार्टर जो है ये है नई दिल्ली में, तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो एट है, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो हॉकी इंडिया के जो अध्यक्ष बने हैं ये कौन बने हैं? तो ये हैं ज्ञानेंद्रो निगोम बाम। निगोम बाम इसके जो हैं ये हैं हॉकी इंडिया के अध्यक्ष। अगर बात की जाए हॉकी इंडिया की, तो हॉकी इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो हॉकी इंडिया की जो स्थापना हुई बीस मई, बीस मई 2009 को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, ये है broadcasting content complaints council BCCC की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा गीता मित्तल। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो टेन है, steel authority of India limited SAIL की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इसका जो अध्यक्ष हो जाएगा, जो अध्यक्ष बनी है, ये आंसर जो हो जाएगा सोमा मंडल। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए steel authority of India limited की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी जो स्थापना हुई थी ये उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आज आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, किर्गिस्तान के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो किर्गिस्तान के नए राष्ट्रपति जो बने हैं ये बने हैं, ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा, सदर जापारोव जो हैं इस किर्गिस्तान के नए राष्ट्रपति बने हैं। अगर बात की जाए राजधानी की, किर्गिस्तान की जो राजधानी है ये क्या है? तो राजधानी जो है ये बिश्केक है, आप इसको याद रखें, बिश्केक है यहाँ की राजधानी। और यहाँ की जो मुद्रा है किर्गिस्तान की ये है क्या? सोम। यहाँ की जो मुद्रा है ये है सोम। और यहाँ के जो राष्ट्रपति बने हैं सदर जापारोव, आप इनको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये है एलआईसी के प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? तो एलआईसी के प्रबंध निदेशक जो कौन बन गए हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा टीसी सुशील कुमार। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए जो एलआईसी है, एलआईसी के जो, जो चेयरमैन है, चेयरमैन कौन है? तो एलआईसी के जो चेयरमैन हैं ये कौन है? तो चेयरमैन जो हैं ये हैं M R Kumar, M R Kumar हैं इसके चेयरमैन। अगर बात की जाए एलआईसी की स्थापना कब हुई थी, तो एलआईसी की जो स्थापना हुई थी एक सितंबर, एलआईसी की जो स्थापना हुई थी एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसकी स्थापना हुई, आप इसको याद रखें। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है, आप इनको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नाइजर के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो नाइजर देश के नए राष्ट्रपति जो बने हैं इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, जो मोहम्मद बजूम जो हैं ये बने हैं नाइजर देश के नए राष्ट्रपति। अगर बात की जाए राजधानी की, तो नाइजर की जो राजधानी है ये क्या है? तो ये है नियामे, नियामे यहाँ की राजधानी है। अगर बात की जाए मुद्रा की, तो मुद्रा जो है best African, best African C F A, best African C F A franc, आप इसको याद रखें, best African C F A franc इसकी जो है मुद्रा है। राजधानी जो है नियामे, राष्ट्रपति जो हैं मोहम्मद बजूम, आप इनको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई के महानिदेशक कौन बने हैं? तो केंद्रीय अभिसरण ब्यूरो सीबीआई के जो महानिदेशक बने हैं ये कौन बने हैं?
तो ये हैं प्रवीण सिन्हा। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए सीबीआई की, तो सीबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो ये उन्नीस को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें, नई दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर। इसके जो जो महानिदेशक बने हैं प्रवीण सिन्हा, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल या सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन बने हैं? तो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के जो महानिदेशक बने हैं ये कौन बने हैं? तो ये कुलदीप सिंह बने हैं। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर सीआरपीएफ की स्थापना कब हुई थी? तो सीआरपीएफ की स्थापना जो हुई थी सत्ताईस जुलाई सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को इसकी स्थापना हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। इसके जो महानिदेशक बने हैं कुलदीप सिंह। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन है, भारत का नया राजस्व सचिव कौन बना? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा तरुण बजाज। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अग, अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है, महिला आयोग की अध्यक्ष कौन बनी है? तो महिला आयोग की अध्यक्ष जो बनी है ये बनी है कौन? रेखा शर्मा। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगर महिला आयोग की बात करें तो महिला आयोग की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ बानवे में इसका जो है स्थापना हुई थी। अगर इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं महिला आयोग को, तो ये कहते हैं नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया या एएआई के जो अध्यक्ष बने हैं ये कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, संजीव कुमार बने हैं। ये हाल ही में बने हैं और इसकी स्थापना कब हुई थी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की? तो ये हुई थी एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। इसके जो अध्यक्ष बने हैं ये बने हैं संजीव कुमार। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारतीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय युवा कांग्रेस या इंडियन यूथ कांग्रेस के जो अध्यक्ष बने हैं ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं बी वी श्रीनिवासन। अगर बात की जाए जो भारतीय युवा कांग्रेस है, इंडियन यूथ कांग्रेस है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये 1960 को इसकी स्थापना हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty, Bombay stock exchange के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसके अध्यक्ष जो बने हैं ये कौन बने हैं? तो विक्रमजीत सेन जो हैं ये बने हैं इसके अध्यक्ष। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी ये हुई थी नौ जुलाई 9 जुलाई 1875 को इसकी स्थापना हुई थी। अगर बात की जाए इसका हेडक्वार्टर, तो हेडक्वार्टर जो है ये मुंबई महाराष्ट्र में है। अगर बात की जाए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, जो एमडी और सीईओ हैं, एमडी और सीईओ कौन हैं, तो बात की जाए अगर एमडी और सीईओ की, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जो एमडी और सीईओ हैं ये हैं आशीष कुमार चौहान। आप इनको याद रखें, आशीष कुमार चौहान हैं इसके जो हैं एमडी एंड सीईओ, आप इनको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फिक्की के नए अध्यक्ष जो बने हैं ये कौन बने हैं? तो ये हैं उदय शंकर। अगर बात की जाए फिक्की की, तो फिक्की का फुल फॉर्म होता है federation of Indian chambers of commerce and industry. Federation of Indian chambers of commerce and industry इसका फुल फॉर्म होता है। अगर बात की जाए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी जो स्थापना हुई थी 1927 को। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं उदय शंकर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो अभी कौन बने हैं हाल ही में? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो बने हैं ये बने हैं एन वी रमना। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए सर्वोच्च न्यायालय की, तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 28 जनवरी, 28 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। अगर बात की जाए सर्वोच्च न्यायालय में, तो सर्वोच्च न्यायालय में कुल न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो ये है 34, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश है और 33 अन्य न्यायाधीश हैं, तो कुल मिला के 34 हैं न्यायाधीशों की संख्या सुप्रीम कोर्ट में। तो आप इनको याद रखें, जिसमें एक है मुख्य न्यायाधीश और 33 जो हैं ये अन्य न्यायाधीश हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI के CEO कौन बने हैं? तो इसके जो CEO बने हैं ये बने हैं सौरभ गर्ग। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो उसका फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India, इसका फुल फॉर्म होता है। अगर बात की जाए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी 28 जनवरी, 28 जनवरी 2009 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, कांगो गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसके जो नए राष्ट्रपति बने हैं कांगो गणराज्य के, ये कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा option A Denis Sassou Nguesso, आप इनको याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए इसकी राजधानी कहाँ है कांगो गणराज्य की, तो कांगो गणराज्य की जो राजधानी है ये है किंशासा, तो आप इसको याद रखें, किंशासा यहाँ की राजधानी है। अगर बात की जाए मुद्रा, तो मुद्रा जो है कांगोलिस फ्रांक है, तो आप इसको याद रखें, कांगोलिस फ्रांक यहाँ की मुद्रा है, आप इसको याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, असम राइफल्स के प्रमुख कौन बने हैं? तो असम राइफल्स के प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी, सुखदीप सांगवान जो हैं ये असम राइफल्स के प्रमुख बने हैं। अगर बात की जाए असम राइफल्स की, तो असम राइफल्स की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1835 में। 1835 में इसकी स्थापना हुई थी। अगर बात की जाए इसका मुख्यालय, तो इसका मुख्यालय जो है ये है शिलोंग। शिलोंग में इसका मुख्यालय है, तो आप इसको याद रखें, शिलोंग मेघालय में, तो आप इसको याद रखें। और भारत की सबसे जो पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है ये असम राइफल्स है, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के महानिदेशक कौन बने हैं? तो एनएसजी के महानिदेशक जो बने हैं ये बने हैं एम ए गणपति। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए एनएसजी की, तो एनएसजी की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 22 सितंबर को। 22 सितंबर 1986 को इसकी स्थापना हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, भारतीय सेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो भारतीय सेना के नए उप प्रमुख बने हैं उपेंद्र द्विवेदी। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए जो भारतीय सेना के जो जन जो जनरल हैं मतलब प्रमुख हैं, ये कौन हैं? तो भारतीय सेना के जो प्रमुख हैं ये हैं मनोज मुकुंद नरवणे। तो ये वर्तमान में भारतीय सेना के प्रमुख हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए इसमें पूछा था उप प्रमुख, तो उप प्रमुख जो हैं ये हैं उपेंद्र द्विवेदी, तो आप इनको याद रखें। अगर बात की जाए भारतीय सेना की, तो भारतीय सेना की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। अगर बात की जाए इंडियन आर्मी डे कब मनाते हैं, तो इंडियन आर्मी डे मनाते हैं 15 जनवरी को, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 28, Allahabad high court या प्रयागराज हाई कोर्ट, क्योंकि इलाहाबाद का नाम जो बदल कर रखा गया है प्रयागराज, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हाल ही में बने हैं संजय यादव। तो ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय तेल निगम इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा श्रीकांत माधव वैद्य। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में। इसका जो हेडक्वार्टर है ये है नई दिल्ली में, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, प्रधानमंत्री मोदी जी के निजी सचिव कौन बने हैं? तो प्रधानमंत्री मोदी जी, मोदी जी के निजी सचिव जो बने हैं ये कौन है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इस करेक्ट हो जाएगा। हार्दिक सतीश चंद्र शाह जो हैं ये जो प्रधानमंत्री मोदी जी के जो हैं निजी सचिव बने हैं, तो आप इनको याद रखें। निजी सचिव जो हैं ये हैं हार्दिक सतीश हार्दिक सतीश चंद्र शाह। अगर बात की जाए प्रधान सचिव, तो प्रधान सचिव जो हैं मोदी जी के प्रधान सचिव जो हैं ये हैं प्रदीप कुमार सिन्हा, तो आप इनको याद रखें। प्रदीप कुमार सिन्हा जो हैं ये प्रधान सचिव हैं और निजी सचिव हैं हार्दिक सतीश, जो हार्दिक सतीश चंद्र शाह, आप दोनों को याद रखें। Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।